तो हम जा रहे हैं कचौड़ी बनाने और आइए आप लोग भी खा लीजिए। ये कचौड़ी किसकी है? चावल का जो नया चावल होता है तो उसी के आटे की कचौड़ी है। तो आइए आप लोग खा लीजिए और आप लोग को पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक एंड कमेंट शेयर ज़रूर करिएगा। Mamta Tiwari official channel में आप लोग का मोस्ट वेलकम है।
हेलो फ्रेंड्स, और आप लोग कैसे हैं? आशा करते हैं अच्छे होंगे और अपने घर में मस्त होंगे।
तो हमने इसको बनाने के लिए पहले आटा गूँथा था, उसके बाद
Mamta Tiwari official channel में आप लोग का मोस्ट welcome है।
जो है आटा हमने हम सिर्फ़ चावल का आटा ही लिए थे और कुछ इसमें मिक्स नहीं किया था।
तो दिल्ली में जम के ठंड पड़ रही है, तो आप लोगों के साथ शेयर करेंगे। कुछ कचौड़ी वगैरह बनाया था तो हम बना चल रहे हैं, जो भी होगा आप लोगों के साथ शेयर होगा और आप लोग कमेंट में बताना कैसे हो।
उसके बाद आलू उबाल के उसको फ्राई कर लिया था, तो वही सब हम बता रहे थे। और आप लोग मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना, अच्छी अच्छी वीडियो के देखने के लिए आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें, तभी आप तक हमारी वीडियो पहुंच सकती है।
तो आप लोग सपोर्ट कर रहे हो उसके लिए दिल से शुक्रिया, और आगे भी सपोर्ट करते रहिए। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो ज़रूर पसंद आएगी।
और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना। तो उसके लिए चलिए आलू हम उबाल लिए हैं। इधर हमने हरा धनिया कट करके रख लिया है चटनी के लिए, लहसुन, मिर्च, हरा धनिया और टमाटर रख लिया है। आप इधर आलू हमने उबाल लिया है, देख लीजिए, और मटर भी उबाल के रख लिया है, हरी मिर्च कट करके रख लिया है। जिसमें टमाटर हमने लिया है ये चटनी के लिए हम रखेंगे, क्योंकि हम सब्जी नहीं बनाएंगे चावल की कचौड़ी खाने के लिए। उसको हम टमाटर की चटनी से ही खाएंगे, अच्छी लगती है हम लोगों को। अगर आप लोग को पसंद हो तो आप लोग सब्जी बना सकते हो, कोई भी सब्जी। तो हमने सारा चीज़ कट करके रख लिया है, आलू भी बारीक कर लिया है, उबाल के उसको बारीक फोड़ लिया है। आप लोग देख सकते हो गरम ही आलू है अभी। इधर हमने ऑयल रख दिया है, ऑयल हमारा गरम हो रहा है। ऑयल हमारा जब गरम हो जाएगा अच्छी तरह से, बहुत लोग को हम देखते हैं बस ऑयल डालते हैं कढ़ाई में तुरंत तुरंत जीरा भी डाल देते हैं। उससे क्या होता है, तेल कच्चा ही रह जाता है और खाने में कच्चापन आता है, वो बिल्कुल खाने को बर्बाद कर देता है, अच्छा नहीं लगता है। तो अधिकतर हम वीडियो देखते हैं लोग की तो ऐसी टाइप का रहती है, लेकिन हम ऐसा कुछ नहीं, जब तक तेल ऑयल में आपको हल्का सा धुआं ना निकलने लगे, गर्म हो जाए, तभी आपको ऐड करना है उसमें जीरा। जीरा चटक गया, मिर्ची डाल दिए। फिर हमने जो मटर को उबाल के रखा था, हरी मटर ये है, इसको उबाल के रखा था। अगर आपके पास सफल मटर है उसको भी ले सकते हो। ये हरी मटर जो ठंड में आती है वही वाली है मटर। तो हमने इसको थोड़ा सा उबाल दिया। अब इसमें हल्दी पाउडर हम ऐड कर देंगे थोड़ा सा, और इसको अच्छी तरह से चला देंगे।
ये देखिए, ताकि हमारी थोड़ी सी मटर भी भून जाए, नहीं तो कच्चा कच्चा सा रहता है, टेस्टी नहीं लगता। जब ये अच्छी तरह से हमारी भुन गई तब हम इसमें आलू भी ऐड कर देंगे। जो आलू उबाल के रखे थे उसको भी हम इसी कलछुल के सहारे से अच्छे से मिक्स कर देंगे। देख लीजिए आप लोग। और हमने एक हाथ से मोबाइल भी पकड़ रखा है। किचन में हमारे थोड़ा स्पेस कम है, स्टैंड लगाने में थोड़ा सा प्रॉब्लम होती है, तो आप लोग प्लीज़ सभी मैनेज करिएगा। अब इसमें हम नमक भी ऐड कर देते हैं। तो ये देखिए हमने थोड़ा सा गरम मसाला डाला है और कुछ नहीं। अब इसको हम अच्छे से मिक्स करके तैयार कर लेंगे कचौड़ी में भरने के लिए। तो ये देखिए हमारा अच्छे से मिक्स हो गया है। अब इसमें से ऊपर से हम धनिया भी ऐड कर देंगे। हरा धनिया का है, बिना धनिया का तो कोई खाना ही नहीं है, तो इसको तो ज़रूर हम ऐड करें। अब इसको भी अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। और हमने स्टार्टिंग में ही दिखा दिया कि चावल के आटे को हमने गूँथ के रख लिया है। अगर आप चावल के आटे से खाली बनाते हो तो वो थोड़ा सा फट जाता है, तो बहुत लोग से नहीं बनता है, तो उसमें आप थोड़ा सा गेहूँ के आटा मिक्स कर सकते हो, उससे आपको बनाने में कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ये हम आपको दो स्टेप बता देते हैं, इससे चावल के आटे से खाली चावल के आटे से ना बने, उसमें थोड़ा सा गेहूँ के आटा आप मिक्स कर लीजिए, तो उससे जो है दोनों मिक्स करके अच्छे से गूँथ कर लीजिए तो वो बन जाएगी, कोई दिक्कत नहीं होगा। तो ये देखिए अच्छे से हमारा जब कढ़ाई में पकड़ने लगेगा तभी हम इसको निकालेंगे। इधर देखिए हम ऑयल ले लिया था छानने के लिए, उसमें हमें कचौड़ी आप जैसे गेहूँ के आटे की बनाते हो भर के, सेम उसी टाइप में आपको इसको भी बनाना है। भरने का प्रोसेस हम अभी आपको बता देंगे। तो ये देखिए हमारी ये कचौड़ी सिक रही है, आइए आप लोग भी खा लीजिए। और बहुत करारी करारी सी बनती है खाने में। हमने तो आटा नहीं मिक्स किया था, थोड़ा सा प्रॉब्लम तो होती है, लेकिन बना लेते हैं, कोई बात नहीं है। प्रयास करना चाहिए, किसी चीज़ से हार नहीं मानना चाहिए। तो धीरे धीरे करके बना लेते हैं। अगर नहीं बनता आप लोगों से तो आप जो है थोड़ा सा गोश्त से गूँथते समय इसमें थोड़ा सा गेहूं का आटा मिक्स कर देते कर सकते हो, उससे भी कोई दिक्कत नहीं है, टेस्ट अच्छा आता है। तो ये देखिए सारा हमारा जो हमने मिक्स किया था इसको इसमें थोड़ा सा ऐसे भर लेंगे पहले, उसके बाद जो है इसको ऐसे करके सेम जैसे आप गेहूँ के आटे कचौड़ी में भरते हो, वैसे सेम इसमें भी आपको भरना है। उसके बाद ऐसे करके और हाथ से थोड़ा सा दबा के इसको हल्के हाथ से ही आपको बेलन नहीं चलाना है, चलाने से फट जाएगा। ऐसे हाथ से ही दबा के आपको पतला पतला कर लेना है। ये देखिए हमारी टमाटर की चटनी और कचौड़ी, आलू की और चावल की कचौड़ी, चावल के आटे की कचौड़ी बनके रेडी हो गई है। आपको पसंद आए तो ज़रूर मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।